Welcome to my channel knowledgeable express. तो आज हम लोग बढ़ते हैं एक नए सीरीज की ओर और, इसमें हम लोग चलते हैं मुगल कालीन इतिहास पर।
मैंने बताया था कि भारतीय इतिहास में क्रम बाय क्रम, एक के बाद एक, एक के बाद एक मैं आप लोगों के लिए सिलसिलेवार तरीके से एक से एक वीडियो मैं आप लोगों को दूंगा। तो आप लोग देखेंगे मेरे चैनल पर सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर के एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से मैंने आप लोगों के लिए एक से एक वीडियो दे रखा है, जिसमें परीक्षा विशेषांक पर आधारित आधारित प्रश्नोत्तरी वगैरह सब कुछ शामिल है। अब मैं प्रारंभ करने जा रहा हूँ भारतीय इतिहास का वो काल जो कि भारतीय इतिहास के लिए एक सबसे महत्वपूर्ण काल माना जाता है, मुगलों का काल। इसमें हम लोग आज देखेंगे मुगल साम्राज्य के बादशाह जो कि कब से कब तक शासन में रहे, शासन किए, इसको आज हम लोग देखेंगे। तो मुगल साम्राज्य का बादशाह जो कि 1526 से लेकर के अठारह सौ अंठावन ईस्वी तक के बीच के कार्यकाल को हम लोग देखेंगे किनका कार्यकाल काल कैसा रहा। तो इस कार्यकाल में हम लोग देखेंगे 1526 से लेकर के अठारह सौ अंठावन ईस्वी के बीच में मुगल बादशाह में जो जिनका कार्यकाल रहा, अगर हम वहाँ पर बात करें इन सूचियों में तो आप लोग देखेंगे कि जो सबसे पहले बाबर मुगल साम्राज्य के संस्थापक रहे और इनका जो कार्यकाल रहा, इनका अगर हम जन्म का नाम की बात करें तो जहीर उद उद्दीन मोहम्मद था और 1526 से लेकर के 1530 ईस्वी तक इनका शासनकाल रहा। उसके बाद जो शासक आए उसमें हुमायूं, इनका शासन, इनका जन्म का नाम नासिर उद्दीन मोहम्मद हुमायूं था और शासनकाल 1530 ईस्वी से 1540 ईस्वी और फिर उसके बाद पुनः 1555 ईस्वी से लेकर के 1556 ईस्वी तक रहा। उसके बाद अगर हम बात करें तो अकबर, जो कि जिनका जन्म नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर और शासनकाल 1526 ईस्वी से 1605 ईस्वी तक रहा। उसके बाद जो शासक आए वो जहांगीर और जन्म का नाम नूर उद्दीन मोहम्मद, शासनकाल 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी। और उसके बाद जो शासक आए शाहजहां ए आजम, जन्म का नाम शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम, इनका शासनकाल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी से सोलह सौ अंठावन ईस्वी रहा। उसके बाद के जो शासक आए आलमगीर और उनका जन्म का नाम मुईउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब, उनका शासनकाल सोलह सौ अंठावन ईस्वी से सत्रह सौ सात ईस्वी। आगे अगर हम लोग बात करें तो उसके बाद जो शासक आए आजम शाह, जन्म का नाम अबू अल फयाज कुतुबुद्दीन मोहम्मद आजम, उनका शासनकाल चौदह मार्च सत्रह सौ सात ईस्वी से आठ जून सत्रह सौ सात ईस्वी रहा। उसके बाद के जो शासक आए वो बहादुर शाह, जन्म का नाम कुतुबुद्दीन मोहम्मद मुअज्जम और उनका जो शासनकाल रहा सत्रह सौ सात ईस्वी से सत्रह सौ बारह ईस्वी। उसके बाद के जो शासक रहे जहांदार शाह, बचपन का नाम, जन्म का नाम मुइजुद्दीन जहांदार शाह बहादुर मोहम्मद आजम, शासनकाल सत्रह सौ बारह ईस्वी से सत्रह सौ तेरह ईस्वी। और उसके बाद के जो शासक आए फर्रुखसियर और जन्म का नाम भी फर्रुखसियर, शासनकाल सत्रह सौ तेरह ईस्वी से सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी। उसके बाद के जो शासक आए रफ़ीउद उद्दरात, बचपन का नाम रफ़ीउद दरात, शासनकाल 28 फरवरी सत्रह सौ उन्नीस से 6 जून सत्रह सौ उन्नीस। और उसके बाद के जो शासक आए शाहजहां द्वितीय, जन्म का नाम रफ़ीउद्दौला, शासनकाल 6 जून सत्रह सौ उन्नीस से और छः छः जून सत्रह सौ उन्नीस से आगे तक सत्रह सौ उन्नीस तक रह भी रहा। और उसके बाद जो शासक आए मोहम्मद शाह, उनका जन्म का नाम रोशन अख्तर बहादुर, शासनकाल सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी। उसके बाद के जो शासक आए, शासक का नाम अहमद शाह बहादुर, जन्म का नाम अहमद शाह बहादुर, शासनकाल सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी से सत्रह सौ चौवन ईस्वी। और उसके बाद के जो शासक आए आलमगीर द्वितीय, जन्म का नाम अजीज उद्दीन, शासनकाल सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी। उसके बाद के जो शासक आए, शासक का नाम शाहजहां तृतीय, जन्म का नाम अली गौहर, शासनकाल सत्रह सौ उनसठ ईस्वी से अठारह सौ छः ईस्वी। और उसके बाद के जो तीन शासक रहे उसमें शाह आलम द्वितीय, अकबर शाह द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय। तो शाह आलम द्वितीय का जो बचपन का नाम था, जन्म का नाम अली गौहर, शासनकाल सत्रह सौ उनसठ ईस्वी से अठारह सौ छः ईस्वी। अकबर शाह द्वितीय, जन्म का नाम मिर्जा अकबर, अठारह सौ छः ईस्वी से अठारह सौ सैंतीस ईस्वी। और बहादुर शाह द्वितीय, जन्म का नाम अबू जफर सिराजुद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह जफर, शासनकाल अठारह सौ सैंतीस ईस्वी से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। तो ये हम लोगों ने मुगल कालीन मुगल बादशाह के सिलसिलेवार तरीके से हम लोगों ने देखा, एक विषय सूची, एक सूची देखा, मुगल बादशाहों की सूची को देखा, जो कि कब से कब तक इनका शासन रहा। अब इसके आधार पर हम लोग एक एक करके आगे बढ़ेंगे। पहले हम लोग बाबर को लेंगे, बाबर को के बारे में पूरे जानकारी को आप लोगों को मैं दूंगा, उस पर आधारित प्रश्नोत्तर दूंगा। फिर हुमायूं के बारे में दूंगा एक वीडियो, उस पर आधारित प्रश्नोत्तर दूंगा। अगेन मैं आप लोगों को शाहजहाँ के बारे में पूरी जानकारी के साथ में प्रश्नोत्तर दूंगा। और इस तरह से सिलसिलेवार तरीके से सिलसिलेवार तरीके से मैं आप लोगों को अकबर के बारे में, जो कि काफ़ी मुगल कालीन बादशाहों में सबसे बेहतरीन बादशाह रहे हैं, उनके बारे में पूरे कंप्लीट वीडियो दूंगा मैं आप लोगों को और फिर उनके बारे में प्रश्नोत्तर दूंगा। तो ये मुगलकालीन जो शासन रहा उससे रिलेटेड मैं एक एक बादशाह पर एक एक वीडियो बना करके और उस पर प्रश्नोत्तर दूंगा। और फिर जब ये मुगल कालीन जब मेरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर कंप्लीट एक वीडियो बना करके मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रश्नोत्तर दूंगा, ताकि आप लोगों को कहीं पर दिक्कत नहीं हो। तो आप लोग मेरे वीडियो को लगातार देखते रहिए। कहीं कहीं कुछ त्रुटि हुआ है उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, और जो त्रुटि है उसके लिए आप मुझे कमेंट्स करें, मैं निश्चित रूप से उसको सुधार करूँगा और आपके लिए एक से एक आगे वीडियो बना करके दूंगा। तो आपसे आग्रह है कि आप अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आपके लिए खास प्रकार का वीडियो बना करके आपके लिए आप तक पहुंचाता रहूं। मुझे, हम लोगों को यूट्यूबर का और कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है, सिर्फ आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा। तो प्लीज़ लाइक share subscribe ज़रूर करें। Thank you.
इन सूची के बाद मैं आप लोगों को प्रत्येक दिन एक एक बादशाह के बारे में आप लोगों को वीडियो और प्रश्नोत्तर दूंगा। तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को, ताकि आप तक बेहतर वीडियो पहुंच।